हमारी चनल पर आप सभी का स्वागत था है हम फिर से एक तास का निया जादू लेकर आया हूँ मैं इस जादू को आप लोगों को दिखांगा और पिर इसे सिखांगा आप इसे ध्यान से देखिए किस तरह मैं जादू करता हूँ फिर इसको बताऊंगा आप लोग सब्सक्राइब कीजिए। कितना बार आप लोगे सब्सक्राइब करता हूँ कि आप मेरा सब्सक्राइब कीजिए। बहुत दिनों से दिखा रहा हूँ जादु और अप लोगों से मेरे भिन्ती है कि आप लोग सब्सक्राइब कीजिए चलिये आब जादु दिखाने जा रहा हूं और देखिएगा हम यह जादु किस तरह से दिखा रहे हैं हमारे पास एक पत्ता नीचे से निकाले और उपर रख दिये, फिर एक पत्ता नीचे से निकाले, फिर इसको हम उपर रख दिये, फिर दूसरा नीचे से निकाले, फिर इसको हम इहां रख दिये, फिर एक पत्ता नीचे से निकाले, फिर एक पत्ता हम इहां निकाले, यह चार फिर एक पत्ता निकाले फिर उपर रख दिये फिर इसको हम निकाले यह 5 फिर एक पत्ता हम निकालकर उपर रखे फिर निकाले 6 फिर एक पत्ता हम उपर रखे फिर आपके नजरों के सामने यह निकाले 7 फिर एक पत्ता हम उपर रखे फिर एक पत्ता निकाले फिर एक प थाना क्नाそうですね अवाद्धस फिर कि पत्ता अख्ता स्थांस यह पत्ता स्थे और अलें के दैस्वर भूब करते हैं आपके नजरों के सामने हम सीरियल 23456789स ही माने आपके जाडु के सामने एक से लेकर तेरद तक मैंने तास सिरीएल नंबर से निकाले जादु अगर अच्छा लगा होको आप लोगों से मेरा निEPार जी कि कि यह और सब्सक्राइब कि जीएगा देखिएगा मैं जादू किस तरह करता हूँ देखिए इसकी सेटिंग किस तरह से होती है यह जो होता है एक दो तीन फिर हम इसको रखते हैं चार फिर रखते हैं पांच फिर रखते हैं छे फिर रखते हैं साथ फिर रखते हैं आठ फिर रखते हैं नौ फिर रखते हैं दस फ फिर रखते हैं 12 फिर रखते हैं 13 अब इसकी सेटिंग किस तरह से होती है उसे आप लोग देखेंगे देखेगा आप इसकी सेटिंग कैसे करते हैं यह आपके नजरों के सामने दिखा रहे हैं अब यह एक के नीचे पहले हम क्या करते हैं इस इनके एक से पहले हम इस सत्ता को रखते हैं फिर दूसरा नंबर आता है एक के बाद तो इसको हम लालपान का बेगम जो है हम यह दो नं नम्मर लगाते हैं फिर उसके बाद चार नम्मर के बाद हम क्या करते हैं इस गुलाम को लगाते हैं इस चार नम्मर के बाद हम इस गुलाम को लगाते हैं फिर इसी तरह से पांच शे के बीच में हम नौ को लगाते हैं और फिर उसके बाद लाश्ट में हम इसे बासा लगाते हैं और इस तरह से इसकी सेटिंग हो जाती है आप देखेंगे इसकी सेटिंग किस तरह से हुआ है अगर इसे ध्यान से देखेंगे तभी आप कर पाएंगे नहीं तो आप कितने बार कोशिज करेंगे होगा नहीं देखिए इसे ध्यान से देखिएगा किस तरह से सेटिंग किया हुआ है अगर यह सेटिंग आप कर लिए त तास का जादू को दिखा सकते हैं इसे ध्यान से देखिएगा कि किस तरह से किया गया इसी तरह से जब आप सेटिंग कर लेंगे तभी आप इसे दिखा सकते हैं तो देखिए सेटिंग हो चुका है अब हम दिखाने जाना है आपको यह सत्ता है हम इसको पहले निकालते हैं यह क्या करते हैं नीचे से हम उठाकर उपर रखते हैं अब होता है एक कि फिर नीचे से पत्ति निकालते हैं फिर नीचे निकालकर उपर रखते हैं रखने के बाद हम दूसरा पत्ति निकालते हैं नम्मर दो होता है कि यह दूसरा नमर था यह फिर हम नीचे से जो पत्ती निकालते हैं यह होता है तीन फिर हम आप इसको हम उपर रखते हैं और यह नमर आता है चार फिर इसको हम उपर रखते हैं फिर निकालते हैं पांच फिर हम इसको नीचे से निकालकर उपर रखते हैं फिर निकालते हैं फिर इस तरह से नीचे से उपर रखते हैं, रखने के बाद हम निकालते हैं 7, उपर रखने के बाद इसे निकालते हैं 7, फिर हम नीचे से निकालकर ये उपर रख देते हैं और रखने के बाद 8, फिर इसे हम निकालते हैं, फिर इसको निकालते हैं 9, फिर इसको नीचे से हम इसको उपर रखते हैं और नीचे का पती निकलता है तो यह लास्ट में थर्टे इस तरह से आप देख रहे होंगे कि इस शीरियल नंबर से तास निकलता है अगर आप लोग सेटिंग करना अभी भी नहीं आया है तो हम खिर से सिखा दे रहे हैं आपको कि सेटिंग कैसे करते हैं यह जो होता है कि कभी भी इस तरह से नहीं सेटिंग करना हो तो इसके उपर से आप लगाईएगा तास को जैसे एक से उपर लगाईएगा उपर जब लगाएंगे तभी सेटिंग कर पाएंगे इस तरह से आप सेटिंग यहां पर इस सेवन को उठाकर यहां रग लेते हैं एक के पहले फिर एक के बाद हम दूसरा नम्मर पर बेगम को लगाते हैं इस बेगम को लगाते हैं दूसरा नम्मर फिर तीसरा नम्मर पर इस आठ को लगाते हैं यह देखिएगा आठ को लगाएं तीसरे नम्मर पर फिर उ फिर उसके बाद आप फाइब सीस के बीच में इस बासा को लगाते हैं किंग फिर लास्ट में इस तरह से इसकी सेटिंग करते हैं जब इस सेटिंग को आप कर लेंगे तभी आप इस जादू को दिखा सकते हैं नहीं दिखा पाने इस तरह से अब इस तास को आप पहले नीचे से निकालेंगे उपर रखेंगे उसके बाद एक फिर नीचे से निकालेंगे उपर रखेंगे फिर कहेंगे दो फिर नीचे से उठाकर उपर रखेंगे फिर कहेंगे तीन फिर नीचे से उठाकर उपर रखेंगे फिर कहेंगे चार फिर नीचे से उठाकर उपर रखेंगे फि फिर कहेंगे नीचे सूठा कर उपर रखेंगे फिर कहेंगे नौ फिर नीचे सूठा कर उपर रखेंगे फिर कहेंगे दस फिर नीचे सूठा कर उपर रखेंगे फिर कहेंगे 11 बने 11 यानि घुलाम फिर नीचे सूठा कर उपर रखेंगे पान का बेगल फिर ये लास्ट में क यानि भास्षा यह हमारा जादू है अगर जादू अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए नमस्कार